जब एक महिला का कन्यादान के नाम पर एक पिता अपनी गोद में बिठा करके उसका किस तरह से जो है शोषण करता है। सुनिए, सच्चाई सुनिए, आप सुनिए, आप सुनिए,
गोद में बैठाकर पिता जो है वो बेटी का शोषण करता है, ये कौन सा रिवाज बता रहे हैं आप, जरा बताइए मुझे।
हाँ, अरे हटाओ इसे सुशांत भाई, ये क्या गंदगी कर रहा है आदमी।
बिल्कुल ये इस देश का रिवाज है, ये इस देश का रिवाज है। ये
अब आप देखो, डिबेट रोक देना या थोड़ी देर के लिए। सुशांत भाई, अंबेडकर राव जी जरा बताओ, वो बूढ़ा बाप अपनी बेटी को बिठा के गोद में क्या क्या करता है? तुमने अपनी बेटी को कभी गोद में बिठा के कोई हरकत की है, या तुम्हारे पिताजी ने तुम्हारी बहन को अपनी गोद में बिठाकर कभी कोई ऐसी हरकत की थी? बताओ, पूरे देश को बताओ आज तुम।
देश में किस तरह से महिलाओं का शोषण हुआ है तुम्हें जानकारी नहीं है, तुम्हें जानकारी नहीं है।
बेशरम आदमी, बेशरम इंसान, दो कौड़ी के इंसान, दो कौड़ी के इंसान, अगर आज मैं तेरे सामने होता ना, सामने
इस देश में महिलाओं के साथ कैसा शोषण हुआ है वो हम जानते हैं, हम
मैं एक मिनट रोक रहा हूं
तुझे जूता
जानते हैं महिलाओं के
दोनों को, एक मिनट एक
उठा के तेरे मुंह में मारता, तेरे
साथ कैसा शोषण।
मिनट एक मिनट दोनों लोग रुकिए।
जूता उठा के।
एक
दोस्तों जय हिंद जय भारत। आइए सुनते हैं एक ऐसी डिबेट जिसको समझ एक आम भारतीय का खून खौल जाए और वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा।
जब एक महिला, सुशांत जी, साफ सुथरे शब्दों में कहना चाहता हूं, इस्लाम को वो लोग बदनाम कर रहे हैं जो इस्लाम के होते हुए ये कहते हैं कि हम सनातनी हैं।
अच्छा,
लोग बदनाम कर रहे हैं जो ये कहते हैं कि हमको इस्लाम के बारे में ज्यादा जानकारी है। मैं किसी का नाम ना लेते हुए मैं आपको ही प्रदर्श आप पर ही जो बात कहना चाहता हूं, जो लोग अपने आप को इस्लाम के प्रति या इस्लाम को मानते हैं या सच्चे मुसलमान हैं, वो लोग जब ये कहते हैं कि हम सनातनी हैं, वो इस्लाम के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं, उसकी फेथ पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। इस डिबेट में एक ऐसे व्यक्ति हैं जो इनको पता नहीं कि इस देश में जो धर्म की व्यवस्था है वो इस महिलाओं के लिए क्या कहती है। ढोल गवार शूद्र पशु नारी, ये सब है सकल ताड़ना के अधिकारी, ये उनको भी पढ़ना चाहिए। और कर्नाटक में एक क्षेत्र है उक्करकेरी गांव, उक्करकेरी गांव में वहां के मंदिरों में वहां के पुजारियों ने महिलाओं को देवदासी के नाम पर किस तरह से उनका शोषण किया है, इसको भी जानना चाहिए। और उनको भी जानना चाहिए कि तमिलनाडु में जब एक महिला का कन्यादान के नाम पर एक पिता अपनी गोद में बिठा करके उसका किस तरह से जो है शोषण करता है, इसको भी जानना चाहिए। अब मैं मुख्य बिंदुओं पर आता हूं। यहां पर अत्याचार की बात कही गई, एन सी आर बी का जो डेटा है वो ये कहता है, आप सुन लीजिए, आप पहले आप पहले सुन लीजिए,
इसको हटाओ यार, ये क्या बोल रहा है भैया, ये क्या बोल रहा है, हटाओ उसे सुशांत।
नहीं नहीं अभी अभी मैं सुन रहा हूं, मैं आपकी बातें सुन रहा हूं।
सच्चाई सुनिए, आप सुशांत जी सुनिए, सच्चाई सुनिए, एन आप सुनिए, आप सुनिए,
गोद में बैठाकर पिता जो है वो बेटी का शोषण करता है, ये कौन सा रिवाज बता रहे हैं आप, जरा बताइए मुझे।
हाँ, अरे हटाओ इसे सुशांत भाई, ये क्या गंदगी कर रहा है आदमी।
बिल्कुल ये इस देश का रिवाज है, ये इस देश का रिवाज है, ये
अगदिया सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई।
मैं किसी का नाम
जी जी जी
rizwan ahmed बोलिए।
नहीं लेता हूं, मैं किसी का नाम नहीं लेता हूं।
जी जी सुशांत भाई, आ, उन्होंने भले नाम लिया ना लिया हो, मैं लेता हूं।
जिनको चुभन हुई है वो अपना समझें।
सुशांत भाई, सुशांत भाई, अभी मैंने आपको एक फोटो फॉरवर्ड की है तमिल मैरिज में कन्यादान की, जिसमें मां अपनी बेटी का कन्यादान कर रही है, कभी कभी पिताजी भी करते हैं। अब अंबेडकर राव जी, अब आप देखो डिबेट रोक देना या थोड़ी देर के लिए सुशांत भाई। अंबेडकर राव जी जरा बताओ, वो बूढ़ा बाप अपनी बेटी को बिठा के गोद में क्या क्या करता है? तुमने अपनी बेटी को कभी गोद में बिठा के कोई हरकत की है, या तुम्हारे पिताजी ने तुम्हारी बहन को अपनी गोद में बिठाकर कभी कोई ऐसी हरकत की थी? बताओ, पूरे देश को बताओ आज तुम, चलो बताओ बताओ,
चलिए प्रथा मैं दिखा देता हूं ना। इस देश की प्रथा ये है कि ऐसी प्रथाएं हैं जहां पर यह कहा जाता।
तुमने अपनी बेटी को गोद में बिठाया है या नहीं बिठाया ये बता पहले, ये बता, तूने अपनी बेटी को गोद में बिठाया है नहीं बिठाया है, पहले ये बता, पहले ये बता तू
अरे सुन लीजिए ना, आपको नहीं पता है। अरे इस्लाम के बारे में तुम्हें नहीं पता है कि यहां पर क्या चल रहा है। इस देश के
ये फंस गया।
अब तो सच बोल दे।
तूने अपनी बेटी को गोद में बिठाया है नहीं बिठाया है?
इतिहास के बारे में तुम्हें जानकारी नहीं है। इतिहास के बारे में पढ़ लो, नांगेली के बारे में पढ़ लो, उत्तर केरी के बारे में पढ़ लो, तुम्हें कोई जानकारी नहीं है।
तूने अपनी बेटी को गोद में बिठाया है नहीं बिठाया ये बता, ये बता देश को, तेरी यहां ये परंपरा है या नहीं ये बता, तू बता मुझे, बता बाप क्या क्या करता है उस बेटी का, बता, बता देश को क्या क्या करता है उस बेटी का।
इतिहास के बारे में तुम्हें कोई जानकारी नहीं है। तुम्हें इस्लाम की भी जानकारी नहीं है, तुम्हें इस्लाम की भी जानकारी नहीं है, इस्लाम की भी जानकारी नहीं है तुम्हें। किस तरह से शोषण हुआ इस देश में, किस तरह से महिलाओं का शोषण हुआ है, तुम्हें जानकारी नहीं है, तुम्हें जानकारी नहीं है।
बेशरम आदमी, बेशरम आदमी, बेशरम इंसान, दो कौड़ी के इंसान, दो कौड़ी के इंसान।
इस देश में महिलाओं के साथ कैसा शोषण हुआ है वो हम जानते हैं, हम
अगर आज मैं तेरे सामने होता ना, सामने तुझे
मैं एक मिनट रोक रहा हूं दोनों को, एक
जानते हैं
जूता उठा के तेरे
मिनट
महिलाओं के साथ कैसा
मुंह में
एक मिनट एक
शोषण
मारता, तेरे जूता उठा के।
मिनट, दोनों लोग रुकिए
अच्छा सुनो, चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। Thank you.
Please, दोनों रुक जाइए एक मिनट। पवन राव अंबेडकर साहब, आप क्या बोल रहे हैं उसके बारे में सोचिए कि एक पिता अपनी बेटी को गोद में बैठाकर, आप जो बोल रहे हैं ना उसके बारे में दस हजार बार पहले सोचिए और उसके बाद चर्चा कीजिएगा। मैं उस पर जा ही नहीं रहा हूं क्योंकि आपकी बात जो है वो चर्चा के लायक भी नहीं है, मैं नहीं मानता उसको चर्चा के लायक। rizwanahmed को गुस्सा आया, सबको गुस्सा आया, लेकिन मैं उसमें इसलिए नहीं जा रहा था क्योंकि मैं उस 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 चर्चा में लाना भी नहीं चाहता ऐसी वाहियात बात को कि पिता किसी बेटी को गोद में बैठाकर उसका शोषण करेगा। ऐसे पिता जो है ना वो कहां होंगे आप ही ढूंढ लीजिएगा।
का पर्सनल।
चल रहा है यहाँ पे।
अरे भारतीय संस्कृति के लिए क्या इससे ज्यादा पर्सनल कोई चीज हो सकती है? ये हमको ये हमको शरिया बताएगा, हम सुशांत को हिंदू थियोलॉजी बताएंगे, ये हमें शरिया बताएगा जो अपने धर्म के बारे में ये बोल रहा है कि बाप अपनी बेटी को गोद में बिठा के शोषण करता है।
में जानते हो ना, इस देश के इतिहास के बारे में जानते हो। महिलाओं को लेकर के अगर तुम्हें बात करनी है ना, कुछ नहीं जानकारी।
कुछ मत बोलो, सेकुलरिज्म।
अबे कौन पकड़ के लेके आया इसे, हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बकवास बातें करते हो तुम, कुछ नहीं पता है तुम्हें, कुछ नहीं पता है,
बेशरम आदमी, बस ना, बेशरम आदमी है तू,
पवन राव अंबेडकर,
ना इस्लाम के बारे में पता है ना
बेशरम इंसान।
एक मिनट एक मिनट rizwan
इस देश का इतिहास पता है,
तूने अपनी बेटी के साथ क्या क्या किया
अहमद, एक मिनट rizwan ahmad,
बिल्कुल नहीं पता है।
तू बता, तूने अपनी बेटी के साथ क्या क्या किया बता।
rizwan ahmad एक मिनट एक मिनट rizwan ahmad. पवन अंबेडकर जी, मुझे लगा था शायद आपने बोल दिया, आपको अपनी गलती का एहसास होगा, लेकिन आप उस पर जो है जबरदस्ती की बहस किए जा रहे हैं और मेरे पास और कोई उपाय नहीं है।
अरे जिनको जानकारी नहीं है वो क्यों बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं?
आपको नमन, आप जाइए प्लीज बॉस, जाइए
इनको
तुम्हें शर्म है कुछ? कुछ शर्म आया है?
आप। एक मिनट बॉस, मैंने बहुत बर्दाश्त कर लिया आपको।
जानकारी नहीं, क्यों बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं? इस्लाम के बारे में भी इनको जानकारी नहीं है।
पिता अपनी गोद में बैठाकर बेटी का शोषण करता है, ये आप बोल रहे हैं, आप उस धर्म पर सवाल उठा रहे हैं, आपको विदा है, आप जाइए, माफ कीजिए, माफ कीजिए।
आ, नहीं, बिल्कुल नहीं।
आप कुरान पर नहीं बोल पाए, अपनी पार्टी में महिलाओं के नाम नहीं बता पाए जिनको स्पोक्स पर्सन रखा हो, आपकी पार्टी ऑल इंडिया इत्तेहाद मुसलमीन हो, लेकिन आप सेकुलरिज्म की बात करें और दूसरे धर्म को गाली दें, ये आपको सूट करता होगा, मुझे नहीं करता।
सच, अरे जो इस्लाम के विद्वान बनते हैं उनसे कुरान के बारे में पूछ लीजिए ना। जो इस्लाम के बारे में बैठे हैं, इस्लाम के विद्वान बैठे हैं, उनसे कुरान के बारे में पूछ लीजिए, उन्हें कुछ नहीं पता है, उन्हें कुछ नहीं पता है।
सॉरी बॉस, सॉरी, आपको नमन है। अगर आप माफी मांग सकते हैं, अगर आप फैक्ट्स रख सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप प्लीज,
बिल्कुल फैक्ट्स रखा हूं, इस देश का इतिहास बताया हूं।
आपने कोई आपने कोई फैक्ट नहीं रखा।
सच्चा इतिहास सुन करके आप लोगों को जो है ना सच्चा इतिहास।
अरे सच्चा इतिहास फिर देखिए, मेरा मुंह ना खोलवाइए, मैं सुनाने लग जाऊंगा तो फिर मामला गड़बड़ा जाएगा। मुझे प्लीज सच्चा इतिहास मत सुनाइए, सारा सच्चा इतिहास आप लोग बना बनाकर हिंदी ले लाते हैं, ये मत कीजिए।
क्या ये बताइए, उत्तर चेरी, कर्नाटक के उत्तर चेरी में देवदासी प्रथा सही है या नहीं?
इनको बाहर करो, बाहर जाइए, आउट।
कर्नाटक के उत्तर चेरी में देवदासी।
दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे लाल सब्सक्राइब को टच कर ब्लैक कर दें और बेल को टच कर ऊपर की बेल ऑन कर लें। फिर मिलेंगे किसी वीडियो में। जय हिंद।